राधे दोस्तों, कैसे आप सब? दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका स्वागत है। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि आज करवा चौथ का दिन है और करवा चौथ जो है दोस्तों, इस दिन विवाहित महिलाएं अपने पति की स्वास्थ्य की स्वास्थ्य और लंबी उम्र के लिए मंगल कामना के लिए ये व्रत रखती हैं। इस व्रत की शुरुआत सुबह सवेरा होने के साथ ही हो जाती है। इस व्रत में सूर्योदय के बाद कुछ न खाया जाता है और न ही आज के दिन कुछ पिया जाता है। करवा चौथ का व्रत और पूजन कार्तिक महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को किया जाता है। इसे करक चतुर्थी भी कहा जाता है। करवा या करक मिट्टी के छोटे घड़े को कहते हैं जिसे चांद को अर्घ्य दिया जाता है। ये चौथ शरद पूर्णिमा के बाद आने वाली चौथ होती है। यह लगभग पंजाब, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश राज्यों का ये प्रमुख त्यौहार है। साथ ही गुजरात, महाराष्ट्र, दक्षिण भारत में ये दिन आश्विन महीने में पड़ता है। इसी समय खरीफ की फसल तैयार होने से इस तरह त्यौहार की उमंग और भी बढ़ जाती है। करवा चौथ के दिन विवाहित महिलाएं अपने पति की स्वास्थ्य और लंबी उम्र के लिए कामना के लिए व्रत रखती हैं। इस व्रत की शुरुआत सुबह सवेरा होने के साथ ही हो जाती है। इस व्रत में सूर्योदय के बाद न कुछ खाया जाता है और न ही कुछ पिया जाता है। रात को चांद निकलने पर उसे अर्घ्य देने के बाद ही व्रत खोला जाता है। इस चांद को अर्घ देना या फिर चांद का अर्घ देना भी कहते हैं। अलग अलग जगह और परिवार के हिसाब से रीति रिवाज कुछ बदल जाते हैं। तो दोस्तों, करवा चौथ पर घर की महिलाएं आज के दिन जो है फिर चांद जब अर्धे होता है, चांद जब उगता है तो चांद को अर्धे अर्धे देकर अपने पति का जो है चेहरा छलनी से देखते हैं। तो एक आप काम कीजिए, जब आप घर की महिलाएं जब चांद को आप अर्धे दे रहे हो तो उस समय आपको एक काम करना चाहिए कि चांद को अर्धे आप मिट्टी के जो छोटे बर्तन होते हैं, करवा, मिट्टी का करवा, उससे आपको देना चाहिए। अब उसके अंदर एक ऐसी विशेष चीज़ को मिला देना चाहिए जिससे आपके पति की उम्र लंबी हो, आपके पति पत्नी के बीच में जो भी लड़ाई झगड़े हैं, अनबनता है, जो भी परेशानी है वह दूर होकर आपके पति पत्नी के बीच में प्रेम भाव बना रहे। इसके लिए आपको एक काम करना चाहिए कि आप मिट्टी के करवे सब पूजन कर रहे हो तो उस समय जब भगवान चंद्रदेव को आप अर्घ्य दे रहे हो तो आप एक काम कीजिए कि अर्घ्य देते हुए उस मिट्टी के करवे में आप चावल, जी हाँ चावल आप जरूर डालें। चावल भी डाल सकते हैं, रौली, कुमकुम या फिर लाल फूल जो होता है उस उस पानी के अंदर डालकर चंद्रदेव को अर्घ्य दें। साथ ही ओम श्रीम सोमाय सोमाय नमः मंत्र का जप करते हुए आज चंद्रदेव को अर्घ्य देना चाहिए। ऐसा करने से पति पत्नी के बीच की जो लड़ाई झगड़े हैं वह खत्म हो जाते हैं और जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है। यानी इस उपाय को करने से पति पत्नी के बीच की जो भी परेशानी है वह खत्म हो जाती है। और साथ ही आज के दिन आपको माता पार्वती, भगवान शिव, भगवान कार्तिकेय की पूजा जरूर करनी चाहिए। करवा चौथ के व्रत में चंद्रमा की पूजा की जाती है। जब आप पूजा करें तो उसमें कुछ मीठा जरूर शामिल करें। चंद्र दर्शन के बाद पति को छलनी से देखकर उसके बाद पति द्वारा पत्नी को यानी पिला, पानी पिलाकर व्रत तोड़ा जाता है। साथ ही एक आप काम कीजिए कि आज के दिन जो है महिलाएं एक विशेष उपाय करते हैं तो भी आपके जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है। तो दोस्तों उसमें उपाय है कि आप करवा चौथ की सुबह पति पत्नी किसी नज़दीक शिव मंदिर, पार्वती मंदिर जाएं, शिव जी को बेलपत्र और देवी पार्वती जी को लाल फूल चढ़ाएं। साथ ही शिव पार्वती का गठबंधन भी करें। इससे आपके वैवाहिक जीवन की परेशानियां कम हो जाती हैं। वैसे तो करवा चौथ पर सिर्फ महिलाएं भगवान श्री गणेश जी की पूजा करती हैं। अगर पति पत्नी दोनों मिलकर ही पूजा करें और गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करें तो दोनों के बीच प्रेम लंबे समय तक बना रहता है। करवा चौथ पर पति अपने पत्नी को सुगंधित चीज़ें जैसे कोई इत्र या परफ्यूम उपहार में दे दे तो वैवाहिक जीवन खुशहाल बना रहता है, क्योंकि ये चीज़ें शुक्र से संबंधित हैं और ये ग्रह वैवाहिक सुख का कारक है। करवा चौथ पर पति पत्नी दोनों व्रत रखें। शाम को पूजा के बाद उद्यापन करें। इस दिन चंद्रमा को देखकर ही व्रत खोला जाता है। जिस तरह चंद्रमा अपनी रोहिणी से प्रेम करता है, उसी तरह पति पत्नी के बीच का भी प्रेम बना रहता है। करवा चौथ की शाम को भोजन में कुछ मीठा अवश्य शामिल करें। अगर संभव न हो तो बाजार से मिठाई भी आप ला सकते हैं। सबसे पहले इसका भोग भगवान को लगाएं और फिर परिवार के साथ मिलकर खाएं। इसे पति पत्नी के साथ परिवार में भी प्रेम बना रहता है। तो दोस्तों चंद्रमा आज जो है करवा चौथ की रात अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपके जीवन की हर परेशानी खत्म हो जाती है और आप जीवन में खूब तरक्की करते हैं। बस जो भी जातक पूर्ण विश्वास और श्रद्धा के साथ ये काम करता है उनके जीवन की किसी भी प्रकार की परेशानी या संकट का सामना जो आपको नहीं करना पड़ता है।